जगत की रीति को बढ़ाए रखने के लिए, नीति और न्याय से जीवन चलाए रखने के लिए भगवान को ब्याह करना पड़ा। उसके बाद में अपने पुत्र पुत्रियों को पढ़ा करके उन्होंने पठन पाठन की परंपरा आगे बढ़ाई और सब समाज प्रजाजन के लिए कृषि आदि कर्मों को देकर के उन्होंने लोक में कैसे सुख शांति के साथ में लोग अर्थनीति का पालन करते हुए, काम नीति का पालन करते हुए, धर्म के साथ चलते हुए आगे बढ़े, इस तरह के सारे कर्तव्य भगवान ने किए। बताओ उन्हें कौन सा इनसे स्वार्थ मिलने वाला था? कुछ भी नहीं। यही महापुरुषों की बात होती है, केवल कर्तव्य करने के लिए, प्रजा को सही रास्ते पर चलाने के लिए इतने बड़े बड़े उपक्रम महापुरुष करते हैं, अपना समय उसमें लगाते हैं और उसके माध्यम से यह जनता को जब लाभ मिलता है तो जनता का केवल एक ही कार्य रह जाता है कि हम उनका कम से कम आभार तो व्यक्त करें, हम कम से कम उनके इन गुणों के कृतज्ञ तो बने। और यही कृतज्ञता अगर हमारे अंदर आ जाती है तो मैं समझूंगा कि आपका ऋषभ देव भगवान के प्रति जो कृतज्ञता का भाव आएगा, यही सबसे बड़ा पुण्य भाव आपका ये जयंती मनाने का पुण्य भाव कहलाएगा। अन्यथा लोग पंच कल्याणक भी कर लेते हैं, देख लेते हैं, सुन लेते हैं, भगवान के गुणों के प्रति कृतज्ञता का भाव नहीं आता। माने आभार व्यक्त करने का भाव कि इस लोक में भगवान ने बिना प्रयोजन के अपने ज्ञान से, उन्हें किसी ने नहीं पढ़ाया, उनको किसी ने नहीं पढ़ाया, वो स्वयं पढ़े लिखे थे, वो स्वयं तीन ज्ञान के धारी थे। ये सब अनादि की परंपराएं जो विदेह आदि क्षेत्र में चला करती हैं, उन्हें अपने अवधि ज्ञान से देख करके भगवान ने ये सारा ज्ञान लोक के लिए दिया, जो आज पूरे लोक के अंदर जितना भी शिल्प विद्या ज्ञान आदि जो हमें दिखाई दे रहा है, व्यापार दिखाई दे रहा है, वह सारा का सारा ज्ञान देने का श्रेय किसको जाता है? भगवान ऋषभ देव को। यह बात आपके दिमाग में अच्छे ढंग से बैठी होनी चाहिए।